Hello dear friends, please exam Guru ji. अब आज हम नेक्स्ट मॉक टेस्ट आपके लिए लेके आए हैं। तो फर्स्ट हमारे पास जो क्वेश्चन है वो क्या बोल रहा है, natural bedding plane of stone and the direction of pressure in stone masonry is. Very important question है ये। नेचुरल वेडिंग जो होती है प्लेन ऑफ स्टोन का, डायरेक्शन ऑफ प्रेशर जो होता है स्टोन मेसनरी में वो कहाँ पर होता है? नॉर्मल होता है, पैरेलल होता है, थर्टी डिग्री पर होता है, फोर्टी फाइव डिग्री पर होता है। हमारे पास सबसे पहले हम थोड़े बहुत पॉइंट्स मैं आपको बता देता हूँ कि हमारा एक IS code है नाइनटीन फाइव, नाइनटीन जीरो फाइव। ये IS code कहता है कि जो वर्टिकल लोड लगता है, हमारी जो वॉल होती है, दीवार होती है, वो should not be more than thirty degree. Vertical load जो लगता है should not be more than thirty degree from the, इससे ज़्यादा लोड नहीं लगना चाहिए। और जो मैसनरी स्ट्रक्चर होता है उस पर 45 से ज़्यादा लोड नहीं लगना चाहिए, उत, उतना ही हम कंसिडर कर सकते हैं। लेकिन स्टोन पर जो लगता है वो नॉर्मल ही लगता है। ऑप्शन नंबर वन हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। ये सारे पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगला क्वेश्चन देखिए, the ingredient of paint which gives it a binding property and help to spread the paint evenly and uniformly on the surface. कौन सा है वो पेंट का इंग्रेडिएंट जो यूनिफॉर्मली होता है, पेंट्स पर स्प्रेड होता है या फिर इवनली स्प्रेड होता है, तो वो व्हीकल होता है, व्हीकल होता है। ऑप्शन नंबर सेकंड हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ से पेंट से बहुत ही क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए हमारे पास क्या बोल रहा है, choose the reason why pebble of any kind of undesirable in brick earth. तो इस आंसर थ्री आंसर हो जाएगा। Bricks containing pebble will not break regularly as desire. अगला क्वेश्चन देखिए, due to attack of dry rot the timber is. जब भी ड्राई रोट का अटैक लगता है तो उससे क्या होता है कि हमारा जो टिम्बर होता है रिड्यूस टू पाउडर हो जाता है। ये चीज़ इंपॉर्टेंट है एंड इसकी जो स्ट्रेंथ होती है वो बहुत ही कम हो जाती है। स्ट्रेंथ अगर रिड्यूस टू पाउडर हो जाएगा तो स्ट्रेंथ ऑटोमेटिकली ही लूज़ हो जाएगी, यानी कि लॉसेस आपको देखने को मिलेगा। इसकी ड्यूरेबिलिटी भी आपको कम देखने को मिलेगी, फिर लाइफ जो होती है। तो ये दोनों चीज़ें भी आप याद रखिए क्योंकि ये भी इम्पोर्टेंट है। अगला देखिए हमारे पास क्या बोल रहा है, बॉटम एंड टॉप डायमीटर जो है स्टील मोल्ड जो कि यूज़ करते हैं स्लम्प के लिए। ये पीछे भी हमने क्वेश्चन डिस्कस किया था, तो मैंने आपको स्लम्प कोन जो होता है उसका डायग्राम बना के भी बताया था, इस तरह का डायग्राम होता है, तो मैंने आपको बताया था उस वीडियो में। तो ये हमारे पास स्लम्प कोन है, यहाँ पर ये दस सेंटीमीटर का होता है टॉप एंड ये ट्वेंटी सेंटीमीटर का होता है, इसकी हाइट थर्टी की होती है। हमसे पहले बॉटम पूछा गया है तो twenty bottom and ten, option number one ही हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। इस पॉइंट को आप याद रखिए।
अगला क्वेश्चन देखिए तो optimum number of revolution in which concrete is required to mix in a mixture machine is. कितने रेवोल्यूशन यानी कि चक्कर लगने चाहिए कंक्रीट मिक्सर जो होता है उसमें। एंड बोल रहा है कि मिक्सिंग टाइम भी आपको बताना है, क्योंकि यहाँ पे मिनट्स मिनट्स तो टाइम ही बताना है कितने लगते हैं। तो ट्वेंटी रेवोल्यूशन जो होते हैं वो लगने चाहिए ढाई या फिर तीन मिनट्स में। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो इस क्वेश्चन को भी आप याद रखिए। अगर आप कंक्रीट मिक्सर में मिक्सिंग करते हैं तो 10% जो है वो सेविंग होती है किसकी, सीमेंट की। टेन परसेंट सीमेंट की सेविंग होती है। हैंड मिक्सिंग से मैंने आपको पीछे क्वेश्चन में बताया था, शायद हम एस्टिमेशन में क्वेश्चनिंग कर रहे तो दस परसेंट सीमेंट जो होता है एक्स्ट्रा लगता है। तो ये चीज़ भी आपको याद रखनी है कि किस चीज़ में क्या-क्या हो सकता है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है, the diameter of needle used in Vicatt's apparatus for determination of initial setting time is prescribe as. यहाँ पे डायमीटर पूछ रहा है नीडल का, जिसको हम यूज करते हैं इस अपरेटस में। ये अपरेटस जो होता है initial setting time and final setting time के लिए ही होता है। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो जो नीडल होती है उसकी डायमीटर एक एम एम होता है, वन एम एम इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। ये चीज़ भी इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देखिए, increased rate of strength gain of rapid hardening cement is achieve by. तो किसका हायर कंटेंट होगा? देखिए higher content, higher content, higher content, higher content, जितने भी कंपाउंड्स होते हैं बॉक्स को सारे दिए गए, लेकिन हायर कंटेंट, हायर कंटेंट। ये क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है। तो क्या आंसर रहेगा? रैपिड जो हार्डनिंग आपको चाहिए सीमेंट में and increase rate of strength gain, strength भी जल्दी चाहिए आपको एंड हार्डनिंग जो है वो भी जल्दी चाहिए, तो आपको क्या करना पड़ेगा? तो उससे आपको ये करना पड़ेगा कि हायर कंटेंट जो होता है ट्री कैल्शियम सिलिकेट, ये हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं। अगला देखिए, most accurate method of estimate is based on. Most accurate method जो होता है वो यही होता है, विश्वसनीय भी यही होता है। ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, इस चीज़ को आप याद रखिए। अगला देखिए, detail estimate which is prepare to maintain the structure और work in proper order and safe condition is called as, उसको हम एनुअल रिपेयर एस्टिमेट बोलते हैं। सेकंड हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, the long and short wall method of estimation. The length of long wall is the centre to centre distance between the wall and plus, किसको प्लस करते हैं? Half width of the wall each side. Second हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। ये इजी लेवल का क्वेश्चन है, ये जब आप ड्राइंग करते थे उस टाइम आपको पता होगा कि एस्टिमेशन कॉस्टिंग में आप क्या, अ, माइनस करते थे, क्या प्लस करते थे। ये थोड़ी बहुत बेसिक चीज़ें हैं, आपको पता होनी ज़रूरी है। अगला क्वेश्चन देखिए हमारे पास क्या बोल रहा है। एज पर हमारे आईएस कोड, ये 1200 आईएस कोड है, in the measurement of brick work no deduction shall be made for. No deduction जो आप करते हैं, हमारे पास कोई ओपनिंग है छोटी सी है तो 0.1 स्क्वायर मीटर है तो उसके लिए हम डिडक्शन नहीं करते हैं। ये चीज़ इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगला क्वेश्चन देखिए, तो value of property shown in the account books after allowing necessary depreciation. After allow, allow कर रहे हैं नेसेसरी डिप्रिसिएशन के बाद जो हम प्रॉपर्टी की वैल्यू जो होती है अकाउंट्स बुक्स में शो करते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, जहाँ पर डिप्रिसिएशन वर्ड आपको देखने को मिलेगा। सिंपली आपको इसी पर ही क्लिक कर देना है, यही हमारा करेक्ट आंसर बन जाता है। एक्सपेक्टेड आउटर्न जो होती है स्टोन कटर के लिए for an item of work ashlar stone dressing के लिए तो 70 क्यूबिक मीटर पर डे इतना होगा। अब देखिए कौन सी स्टेटमेंट जो है सही नहीं है, not correct for principle of surveying के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर क्या होता है, working from whole to part होता है, लेकिन यहाँ पे नॉट करेक्ट हमें बतानी है, तो working from part to whole यही हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। बाकी तीनों स्टेटमेंट सही है। अगला क्वेश्चन देखिए, सब, subtense bar can be use to determined. Subtense bar जो होती है वो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस को डिटरमाइन करती है। सबटेंस बार को हम यूज करते हैं ताकि वो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस को डिटरमाइन कर सके। ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, इसको हम टेकियोमीटर में यूज करते हैं। अगला देखिए, which scale is use to measure three dimension on a scale. Three dimension जो होती है वो डायगोनल स्केल जो होता है वो मेजर करता है, प्लेन स्केल जो होता है वो सिर्फ, अ, टू डिमेंशन को मेजर कर सकता है। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। अब इसमें कौन कौन से आती है टू डिमेंशन, एक सेंटीमीटर आ गई, एक मिलीमीटर आ गई। अब मैंने उल्टा लिख दिया, कोई बात नहीं। हमारे पास डायगोनल स्केल होता है वो, अ, सेंटीमीटर को मेजर कर सकता है, डेसीमीटर को कर सकता है एंड मीटर को कर सकता है। तो ये तीन चीज़ों को ये मेजर कर सकता है। ये इम्पोर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, रिस्क नहीं लेना है।
ये तो सभी को पता है कि ये जो डायगोनल स्केल होता है वो थ्री डिमेंशन को मेजर कर सकता है, लेकिन कौन-कौन सी डिमेंशन होती है ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। तो मैंने आपको बता दिया सेंटीमीटर, डेसीमीटर एंड मीटर, तो ये तीनों को मेजर कर सकता है, ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। अगला देखिए, in plane tabling the instrument use to measure horizontal vertical distance directly is known as, क्या हम उसको बोलते हैं? तो वो टेलीस्कोपिक एलिडेट्स हम बोलते हैं। सेकंड हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। Telescope of a dumpy level is, telescope जो होता है डम्पी लेवल का वो बहुत ही रिजिड, बहुत ही अच्छी तरह से फिक्स होता है लेवलिंग हेड से। रिजिड जो होता है, जैसे कि हमारा जो कंक्रीट होता है वो भी रिजिड ही होता है, पूरी तरह से फिक्स होता है, ऐसा आप बोल सकते हैं। ऐसा फिक्स होता है कि वो उसको हम तोड़ नहीं सकते हैं। तो वैसे तोड़ तो हम सकते हैं, हैमर की मारेंगे तो तोड़ टूट जाएगा, लेकिन वो बहुत ही मजबूती से फिक्स होता है। अगला देखो क्वेश्चन देखिए, थे graphically representation of amount of cut and fill of earth is called, उसको हम मास डायग्राम बोलते हैं। नेक्स्ट देखिए, in theodolites the telescope which is reverse is also known as, telescope theodolite में टेलीस्कोप जो होता है which is reversed is also known as, उसको हम बबल डाउन बोलते हैं। जिसने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो कर लीजिए। अगला क्वेश्चन देखिए, ये एक न्यूमेरिकल है। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, distance of visible horizontal from top of a एक सौ चौंतीस metre light house will be. तो डिस्टेंस जो होती है विजिबल हॉरिजॉन्टल के लिए, उसके लिए एक फॉर्मूला होता है D is equal to three point eight five under root H, and H जो होता है हाइट होती है, तो हाइट हमारे पास गिवन है, सिंपली हमें एच की जगह 134 लिखना है। इसको फाइंड आउट करने के बाद हमारा आंसर ये आ जाएगा। आप इसको फाइंड आउट कर लीजिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इजी लेवल का क्वेश्चन है, यूपीएससी के लिए इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखिए, the angle between the observer meridian and declination circle of the heavenly body is refer to, तो उसको हम आवर एंगल बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following condition should not consider during chain surveying. Chain surveying में हम जो किसको कंसिडर नहीं करते हैं, area to be survey should be closed, closed को हम कंसिडर नहीं करते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, हमारे इस आईएस कोड के according the chain of length 30 metre having dash number of links. ये क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर आपको ये नहीं सोचना कि क्वेश्चन इजी लेवल का क्वेश्चन है, ये आपको देखना है कि ये कितना इंपॉर्टेंट है। 30 मीटर की चेन जो होती है हमारे इंडियन स्टैंडर्ड इस आईएस कोड में आता है। 1942 में 30 मीटर की चेन्स के बारे में आपको जानकारी मिलेगी, 20 मीटर के बारे में मिलेगी, 10 मीटर, 5 मीटर की चेन्स के बारे में आपको जानकारी मिल जाएगी। ये चीज़ इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो इसको आप याद रखिए।
अब मैं आपको यहाँ पे तीन चार पॉइंट्स और बताता हूँ। थर्टी मीटर में तो सभी को पता है कि डेढ़ सौ लिंक होते हैं, ऐसे ही थर्टी मीटर में डेढ़ सौ लिंक होते हैं, ट्वेंटी मीटर में हमारे हंड्रेड लिंक्स होते हैं, ऐसे ही टेन मीटर की होती है उसमें फिफ्टी लिंक्स होते हैं, ऐसे ही पाँच मीटर की चेन होती है उसमें ट्वेंटी फाइव लिंक्स होते हैं। तो ये सारे लिंक्स हैं, इसको आप याद रखिए। हो सकता है कि आने वाले एग्जाम में आपको यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाए। बाकी इसके बारे में मैंने थोड़ा बहुत जानकारी आपको दी दी है कि एक्यूरेसी जो होती है, टॉलरेंस वगैरह जो होती है, वो तो मैंने आपको बता ही दिया कि ट्वेंटी मीटर के लिए कितनी होती है, थर्टी मीटर के लिए कितनी होती है, टेन फाइव के लिए कितनी होती है। तो ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following represent the smallest size of the fine aggregate, यानी कि सैंड का। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। स्मॉलेस्ट साइज जो होता है सैंड का वो क्या होता है, ये क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे स्पेशली मेंशन किया गया है कि स्मॉलेस्ट साइज जो होता है वो क्या होता है। सबसे पहले आपको इसका साइज पता होना चाहिए कि साइज क्या होता है, ये चीज़ इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो इसके साइज़ के बारे में आपको बताता हूँ। सबसे पहले इसका जो साइज़ होता है वो होता है zero point zero seven five से लेकर zero point four two five M M, दोनों वैल्यू एम एम में होती है। तो ये तो मैक्सिमम साइज़ आ गया, ये इसका मिनिमम साइज़ आ गया zero point zero seven five, zero seven five. तो यहाँ पर हमारे पास जीरो तो दिया गया है, सिक्स दिया गया है, तो इसलिए हमारा आंसर यही हो जाएगा। इसके नीचे जो होता है वो सिल्ट का मैक्सिमम साइज़ होता है, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। अब देखिए कौन सी सही स्टेटमेंट है, हमें सिर्फ ये बताना है। तो हमारे पास यहाँ पे सेकंड स्टेटमेंट ही सही है, grain size is primary criteria for classification of coarse grain soil के लिए, ऑप्शन सेकंड करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद Darcy's law for ground water movement states that the velocity of is proportional to, velocity जो होती है वो प्रोपोर्शनल होती है हाइड्रोलिक ग्रेडियंट के। Correct statement with respect to geo textile, geo textile जो होती है उसके लेकर कौन सी सही स्टेटमेंट है? तो geo textile are used for reinforcement and filtration के लिए हम इसको यूज कर सकते हैं। ये चीज़ इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो यहाँ पर आपसे क्वेश्चन जो है पूछा जा सकता है। अब यहाँ पे बारी आती है कि इसकी लेंथ कितनी होती है। जियो टेक्सटाइल जो होती है इसकी लेंथ जो होती है वो 600 मीटर हो सकती है, अप टू 600 मीटर तक हो सकती है। इसकी विड्थ की अगर हम बात करें, विड्थ जो होती है वो 10 मीटर की होती है। इसकी थिकनेस की अगर हम बात करें तो वो 10 से लेकर 300 एम एम होती है। 10 एम एम से लेकर 300 एम एम तक इसकी थिकनेस जो है वो हो सकती है।
तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। जियो टेक्सटाइल जो होती है एक थिन परमेएबल शीट होती है। परमेएबल जो होती है इसमें पानी जो होता है इजीली फ्लो कर सकता है। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगला क्वेश्चन देखिए, तो property of soil which defines its shear its strength against deformation due to electrostatic force among soil particle is called. उसको हम ट्रू कोहेजन बोलते हैं। ट्रू कोहेजन हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following is not assumption of strap. Strap की कौन सी एजम्पशन नहीं है, कौन सी नहीं है? तो the strap is perfectly elastic, elastic नहीं होती है, ये एक रिजिड होती है। स्ट्रैप जो होती है एक स्ट्रैप फुटिंग, स्ट्रैप फुटिंग की बात हो रही है यहाँ पे, तो स्ट्रैप जो होती है इलास्टिक नहीं होती है, रिजिड होती है। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। हो बाकी सारे बिल्कुल सही है, सिर्फ ए स्टेटमेंट जो है वो गलत दी गई है। अगला देखिए, floating body attain the stable equilibrium if its metacentre is. तो मेटा सेंटर कहाँ पर होता है उसका, ये क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है। तो मेटा सेंटर जो होता है वो ऊपर होता है, एबव होता है। सेंट्रोइड जो होता है, जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी होती है, सीजी सेंटर ऑफ ग्रेविटी जो होती है उसके ऊपर होता है मेटा सेंटर स्टेबल इक्विलिब्रियम की कंडीशन के केसेस में। लेकिन अनस्टेबल के लिए कहाँ पर होता है, बिलो होता है। अनस्टेबल होता है, यहाँ पे स्टेबल दिया गया है, अनस्टेबल होता तो हमारा आंसर ये हो जाना था। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। वैसे हम फ्लूइड्स मैकेनिक हमने आपके लिए शुरू कर ही दिया है, तो नेक्स्ट चैप्टर में आपको इसके बारे में भी पता चलेगा, स्टेबल इक्विलिब्रियम के बारे में वगैरह वगैरह। अगला देखिए, an air vessel in the delivery side of the reciprocating pump is, तो वो maintain steady discharge outlet. One इस क्वेश्चन में हमारा आंसर हो जाएगा। तो यार जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो कर लीजिए। अगला देखिए, for a fluid at rest, हमारा फ्लूइड जो है वो रेस्ट कंडीशन में है तो उसमें शियर स्ट्रेस भी कुछ नहीं होता है, जीरो होता है, कहने का मीनिंग यही है। तो यही हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, करेक्ट सीक्वेंस हमें बताना है सेंट्रीफ्यूगल पंप का component through which the fluid flow. Correct sequence कौन सा होता है सेंट्रीफ्यूगल पंप्स में? तो इसका जो करेक्ट सीक्वेंस होता है वो strainer and foot valve, suction pipe, impeller and delivery pipe. Four इस क्वेश्चन में हमारा आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, तो विस्कस फोर्स, Dash the relative motion between the adjacent layer of the fluid in motion, उसको हम क्या बोलते हैं। ये क्वेश्चन हमने, अ, फ्लूइड्स मैकेनिक्स में डिस-, डिस्कस किया है, जो फर्स्ट चैप्टर है, तो आप उस पर जाकर हिंदी और इंग्लिश में देख सकते हैं। तो अपोज इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। अगला देखिए हमारे पास क्वेश्चन क्या बोल रहा है, the ratio of inertia force to surface tension is known as. क्या आंसर रहेगा इस क्वेश्चन का? हमने आपको एक ट्रिक बताई है ऐसे डिमेंशनलेस को सॉल्व करने के लिए, P G E versus surface tension, surface tension last में आ गया। तो जितने भी डिमेंशनलेस नंबर है उसको आपको क्या कर लेना है, एक सीक्वेंस में रख लेना है। इल्यूअर नंबर, फ्राउड नंबर, फिर मैक नंबर आता है, फिर नॉल नंबर, फिर लास्ट में वेबर नंबर। तो उस तरह से देखिए 1 2 3 4 5, आगे 1 2 3 4 5, लास्ट में वेबर नंबर है, surface tension, Weber number, correct answer हो जाएगा। इस ट्रिक को आप याद कर लेते हैं तो आपको कभी भी नहीं भूलेंगे आप इस क्वेश्चन को। नेक्स्ट देखिए, differential manometer connected to the pitot static tube used for measuring fluid velocity gives, ये डायनामिक, डायनामिक प्रेशर देती है आपको। अगला क्वेश्चन देखिए, a fluid in which the velocity of liquid particle at all section of pipes और channel are equal is called, उसको हम यूनिफॉर्म फ्लो बोलते हैं, यूनिफॉर्म फ्लो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, fluid flow in a straight circular pipe is typically laminar in state when the Reynold number is. Reynold number आपका क्या होता है उस केसेस में, सर्कुलर पाइप के केसेस में, ये चीज़ इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। लेस देन 2000 होता है, लेकिन यही हमारा 2300 दिया गया है, नियर बाय ऑप्शन बिल्कुल सही है। टर्बुलेंट के लिए 4000 से ज़्यादा होता है, अगर इन दोनों के बीच में हो उसको हम ट्रांजिशन फ्लो बोलते हैं, ट्रांजिशन फ्लो हम उसको बोलते हैं, 2000 और 4000 के बीच में हो तो। अगला क्वेश्चन देखिए, the velocity with which the water reaches a notch is called, तो उसको हम वेलोसिटी ऑफ अप्रोच बोलेंगे। नेक्स्ट देखिए, which of the following is not the mode of failure of gravity dam. ये क्वेश्चन भी हम स्टील में कई बार डिस्कस कर चुके हैं कि कौन सा ग्रेविटी डैम जो होता है उसका फेलियर नहीं होता है। सीपेज फेलियर जो होता है वो नहीं होता है, ओवरटर्निंग भी होता है, स्लाइडिंग भी होता है, टेंशन भी होता है, कंप्रेशन फेलियर भी होता है। कंप्रेशन फेलियर को हम क्रशिंग फेलियर भी बोल सकते हैं। तो ये दोनों इंपॉर्टेंट है। तो ये फेलियर होते हैं, लेकिन सीपेज कहाँ पे आएगा? सीपेज फेलियर जो होता है वो नहीं होता है।
अगला क्वेश्चन देखिए, mean daring of a river is due to. Mean daring जो होती है रिवर की वो erodibility of the bed and bank of stream, इसकी वजह से होती है। थर्ड हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, bank storage in a dam reservoir. Bank storage जो होती है रिजर्वॉयर डैम में वो इंक्रीज होती है द कंप्यूटर रिजर्वॉयर कैपेसिटी से। सेकंड हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, which of the following condition is not applicable to true regime के लिए। ट्रू रेजिम के लिए कौन सी कंडीशन जो होती है एप्लीकेबल नहीं होती है? तो channel can be secured more easily than it can be deposit, ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे मोस्ट 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं ऐसे ही मॉक टेस्ट के साथ नेक्स्ट मॉक टेस्ट में।